बच्चे ना अचानक से जिद कर रहे मम्मा पिज़्ज़ा खाना। पिज़्ज़ा बनाने में थोड़ा टाइम लगता है तो इसका कुछ तो सॉल्यूशन निकालना ही होगा। चलो बच्चों के लिए पॉकेट पिज़्ज़ा बनाते हैं, जो बहुत आसानी से बनता है, कुछ बिना किसी ताम झाम के, बस घर में कुछ चीज़ों की ही ज़रूरत होती है। जैसे कि आपके पास एक ब्रेड होना चाहिए और दूसरा है चीज़, क्योंकि चीज़ तो मस्ट है ना। चीज़ के बिना तो पिज़्ज़ा एकदम अधूरा है। अधूरा क्या अच्छा ही नहीं लगेगा, यही तो इसकी जान है। बस चीज़ है तो मैं घर में रखती हूँ। उसके बाद घर में रखा हुआ है खीरा, टमाटर और प्याज। आप कभी इस तरह से ट्राई ज़रूर कीजिएगा। घर में कुछ ना भी हो ना, सिर्फ खीरा और टमाटर भी हो तब भी चलेगा। तो मैंने प्याज को इस तरह से काट लिया सैलड के रूप में, गोल गोल स्लाइस बना लिया है। टमाटर को भी बस इसी तरह से काट लेना है। बच्चे हैं, तीखा पसंद करेंगे नहीं, इसलिए चिली फ्लेक्स वगैरह की ज़रूरत नहीं है। आप अगर पसंद करते हो, बच्चों के लिए नहीं बड़ों के लिए बना रहे हैं, तो आप आराम से इसमें डाल सकते हैं। मेरे बच्चों को तीखा नहीं पसंद है, इसलिए मैं नहीं डाल रही हूँ। देखिए मैंने सारे काट लिया है। उसके बाद मैंने यहाँ पे लिया है अमूल चीज़ और यहाँ पर वाइट ब्रेड। अगर आप चाहो ना तो ब्राउन ब्रेड में भी आराम से बना सकते हो। तो घर में, मेरे घर में वाइट ब्रेड पड़ा हुआ था, तो एक पॉकेट पिज़्ज़ा के लिए दो ब्रेड की ज़रूरत है, दो स्लाइस की ज़रूरत है। दोनों स्लाइस को ऐसे रख लेना है। और इसके बाद मैं ले रही हूँ घर का देसी घी। आप चाहो तो बटर में ही बना सकते हो। तो मेरा जो घी है ना वो जमा हुआ है, क्योंकि मेरे फ्रिज में रखा हुआ था। बस इसे थोड़ा थोड़ा कर करके चारे चारों तरफ ब्रेड में अच्छे से स्टिक कर लेना, मतलब फैला लेना है, जैसे ये चारों तरफ ब्रेड में लग जाए दोनों स्लाइस में। देखिए बहुत अच्छे से लग जाता है, ज़्यादा परेशानी नहीं होती है। और इसके बाद एक स्लाइस जो है ना, जब लग जाए तो एक स्लाइस को पलट देना है, मतलब कि जिधर साइड में नहीं लगा हुआ है घी, उधर साइड हमें रख देना है। सारे सब्जियों को जो कटा हुआ उसे अच्छे से सजा देना है। आपको जो भी सब्जियां पसंद है, कैप्सिकम वगैरह आप ऐड कर सकते हो। मेरे बच्चे ज़्यादा सब्जियां नहीं पसंद करते, तो देखिए मैंने सजा लिया है, बहुत अच्छे लग रहे हैं। आप बिना चीज़ के बनाओगे तब भी अच्छा लगेगा, लेकिन पिज़्ज़ा है, चीज़ तो डालना ही पड़ेगा। उसके बाद मैंने लिया है एक स्लाइस, सिंगल बना रही हूँ, छोटी के लिए तो डबल डालना पड़ता है, उसे चीज़ ज़्यादा चाहिए। आप चाहो ना, अगर स्लाइस नहीं है, क्यूब चीज़ भी है, तो आप उसे भी घस करके डाल सकते हो, लेकिन स्लाइस है तो बहुत आसानी से बन जाता है। कुछ नहीं करना, बस एक स्लाइस उठाना है, इसके ऊपर इस तरह से चिपका देना है और घी वाला पोर्शन ऊपर रख के ब्रेड को लगा देना है।
अब मैं रखी हूँ यहाँ पॉकेट पिज़्ज़ा बनाने के लिए, आराम से आपको मार्केट में मिल जाता है। इसमें इस जो ब्रेड है ना, इसको इस तरह से पूरा उठाकर एडजस्ट कर लेना है। उसके बाद इसे अच्छे से बंद कर लेना है। अब इसे सेकना है। बस इसे सेकते वक्त एक बात का आपको ध्यान रखना है कि हमारा जो फ्लेम है ना, वो बहुत ज़्यादा हाई नहीं रखना है, एकदम कम पे रखना है। पाँच मिनट लगेगा आपको इसको सेकने में, उलट पुलट करके सेक लेना है। और हमारा जो ब्रेड है सेक चुका है। देखिए अंदर से प्याज टमाटर अच्छे से पक जाएगा, बहुत टेस्टी लगता है। बच्चे भी खुश और मैं भी खुश। आप चाहो ना तो रोटी में भी बना सकते हो।